नमस्कार। झारखंड प्रदेश के कुछ विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां पूरे प्रदेश की निगाहें टिकी हुई है। उनमें से एक है बेरमो। कांग्रेस की तरफ से इस विधानसभा चुनाव में बेरमो सीट से युवा प्रत्याशी कुमार जय मंगल उर्फ सोनू सिंह पर भरोसा जताया गया है। वहीं दूसरी ओर इस सीट पर दो दफा कांग्रेस के दिग्गज नेता स्वर्गीय राजेंद्र प्रसाद सिंह को पटकनी देने वाले योगेंद्र महतो उर्फ बाटुल का टिकट काटते हुए भाजपा ने पांच बार के सांसद रहे रविंद्र कुमार पांडे पर अपना विश्वास दिखाते हुए टिकट दिया है। बात करें बेरमो विधानसभा की, पहले तो यहां संभवतः दो पक्षों के बीच ही आमने-सामने की लड़ाई सुनिश्चित होती दिखाई दे रही थी, परंतु जैसे ही झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के सुप्रीमो जयराम महतो उर्फ टाइगर ने डुमरी के साथ साथ बेरमो विधानसभा सीट से भी चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी, यह मुकाबला दो पक्षों से बदलकर त्रिकोणीय हो गया। चर्चा है कि जयराम की बेरमो में एंट्री से भाजपा और कांग्रेस दोनों ही प्रत्याशियों की मुश्किलें बढ़ सकती है। बीते लोकसभा चुनाव में जयराम महतो ने बेरमो विधानसभा क्षेत्र में लगभग पचपन हजार वोट हासिल किए थे। उसके बाद से ही जेएलकेएम की नज़रें बेरमो सीट पर थी। जयराम के डुमरी के बाद दूसरी सीट के लिए गोमियो और बेरमो में चर्चा चल रही थी, लेकिन अंततः जयराम ने बेरमो से चुनाव लड़ने की सहमति बना ली। कहा जा रहा है कि यह चुनाव अनूप सिंह से लगातार मिल रही चुनौती को देखते हुए तथा मजबूत प्रत्याशियों के खिलाफ खुद को साबित करने की चाह पर भी किया गया है। जहां वर्तमान विधायक रहे कुमार जयमंगल द्वारा चार वर्षों के कार्यकाल में जनता की समस्याओं को देखते हुए किए गए विकास कार्यों के कारण आवाम के बीच उनकी दावेदारी मजबूत है, वहीं दूसरी ओर भाजपा के प्रत्याशी रविंद्र कुमार पांडे, जो लगातार पांच बार गिरिडीह संसदीय क्षेत्र के सांसद रह चुके हैं। अनूप सिंह कांग्रेस के गढ़ और अपने पिता की विरासत को बचाने में सफल होते हैं या रविंद्र पांडे अपने राजनीतिक जमीन को फिर से बचा पाते हैं, यह देखना दिलचस्प होगा। यह भी कयास लगाया जा रहा है कि जयराम के यहां चुनावी मैदान में उतरते ही स्थानीय वोटरों का रुझान उनकी तरफ भी खींचा सकता है। खैर, भविष्य की बातें भविष्य पर छोड़कर हम आइए चलते हैं bermo ka itihas की ओर। झारखंड में बोकारो जिले के बेरमो विधानसभा क्षेत्र आरंभ से ही कांग्रेस का गढ़ माना जाता रहा है। अभी भी इस सीट पर कांग्रेस नेता कुमार जयमंगल उर्फ अनूप सिंह का कब्जा है। पूर्व मंत्री सह महामंत्री राजेंद्र प्रसाद सिंह के निधन के बाद उनके बड़े बेटे कुमार जयमंगल ने नवंबर 2020 के उपचुनाव में चौरानवे हज़ार बाईस, जो लगभग उनचास हज़ार छत्तीस प्रतिशत वोट होता है। भाजपा के पूर्व विधायक योगेश्वर महतो बाटुल को, जिन्होंने उनासी हज़ार सात सौ संतानवे, जो लगभग इकचालीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत होता है, को हराकर यह सीट जीता था और पहली बार बेरमो के विधायक बने थे। कांग्रेस के दिग्गज नेता पूर्व मंत्री राजेंद्र प्रसाद सिंह ने पहली बार उन्नीस सौ पचासी में जीत हासिल की थी और तब से वे लगातार वर्ष 2000 तक बेरमो सीट जीतते आए थे। यह सीट उनके अपने राजनीतिक गुरु केंद्र श्रम मंत्री सह बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री बिंदेश्वरी दुबे से राजनीतिक उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त हुई थी। लेकिन 2005 में भाजपा उम्मीदवार योगेश्वर महतो बाटुल ने पहले ही चुनाव में यह सीट उनसे छीन ली थी। वर्ष 2009 के चुनाव में राजेंद्र सिंह ने पुनः उन्हें, यानी कि योगेश्वर सिंह को हराकर बेरमो सीट पर कब्जा कर लिया। पुनः 2014 के विधानसभा चुनाव में मोदी लहर में योगेश्वर सिंह ने राजेंद्र सिंह को हराने, हराकर फिर से भाजपा का झंडा लहराया। किंतु वर्ष 2019 के चुनाव में राजेंद्र सिंह ने छठी बार बेरमो सीट जीतकर हेमंत सरकार में मंत्री बन गए। लेकिन कोरोना काल में उनकी मृत्यु के पश्चात वर्ष 2020 के उपचुनाव में अपने पिता की सीट को कुमार जयमंगल ने कांग्रेस की झोली में फिर से डाल दिया और पहली बार विधायक बने। बोकारो के बेरमो विधानसभा क्षेत्र का नाम राजनीतिक गलियारों में हमेशा से सुर्खियों में रहा है। संसदीय राजनीति हो या फिर ट्रेड यूनियन की राजनीति, बोकारो का बेरमो हमेशा हावी रहा है। लोकसभा सीट पर भी जीत की बात करें तो आज़ादी के पश्चात से हुए चुनावों में आठ बार बेरमो क्षेत्र से ही सांसद रहे हैं, जिनमें से रविंद्र पांडे इस सीट के इकलौते ऐसे नेता हैं जिन्होंने इस चुनाव को पाँच बार जीता है। वर्तमान में आजसू के चंद्र प्रकाश चौधरी यहाँ से सांसद हैं। गठबंधन के पश्चात भाजपा ने इस वर्ष हुए लोकसभा चुनाव में यह सीट आजसू को दी थी। वर्ष उन्नीस से लेकर के 2019 तक के बेरमो विधानसभा चुनाव में कांग्रेस, जनसंघ और भाजपा के गढ़ वाले इस क्षेत्र में भाकपा भी लगातार अपनी उपस्थिति दर्ज कराती रही है। पचास साठ के दशक में जब बेरमो में कांग्रेस और इंटक का बोलबाला हुआ करता था, उस वक्त सीपीआई और उसके मजदूर यूनियन ने कोयला मजदूरों के बीच संघर्ष के जरिए अपना स्थान बनाया था। उन्नीस में बेरमो विधानसभा क्षेत्र अस्तित्व में आया। बेरमो विधानसभा अंतर्गत पूरा बेरमो, जारीडीह, पेटरवार और चंद्रपुरा प्रखंड के करीब आधे इलाके आते हैं। इसके अलावा नगर परिषद फुसरो आता है। सीसीएल, बीसीएल तथा डीवीसी क्षेत्र होने के कारण कोयला को लेकर सदा से यह क्षेत्र रण क्षेत्र बनता आया है। साथ ही विस्थापन और प्रदूषण भी यहाँ का प्रमुख मुद्दा रहा है। यहाँ अक्सर विस्थापित आंदोलित रहते हैं।
यही कारण है कि न तो बंद कोलियारियाँ खुल पाती है और न ही चालू कोलियारियाँ का विस्तार हो पाता है। वहीं रेक से कोयला ट्रांसपोर्टिंग बढ़ने के बाद बढ़ती बेरोजगारी से पलायन भी बढ़ता जा रहा है। साथ ही साथ इस क्षेत्र में पेयजल और स्वास्थ्य की बेहतर सुविधा का भी खासा अभाव देखने को मिलता है। पिछले चार वर्षों से राज्य की जनता के साथ साथ बेरमो की जनता व यहाँ के छात्र वर्तमान शासन से खासे नाराज़ दिख रहे हैं। ऐसी स्थिति में यह हो सकता है व संभावना जताई जा रही है कि नए चेहरे को इसका लाभ मिले। भविष्य गर्त में क्या होगा, यह भविष्य पर छोड़ते हुए आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अपने विचार तथा सुझाव कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे ज़रूर साझा करें। धन्यवाद।